आप लोगों ने बहुत खाए होंगे अलग अलग टाइप के पराठे, लेकिन आज हम घर में बनाएँगे चीज़ के पराठे। इसमें वेजी भी बहुत सारी जाएँगी और चीज़ भी बहुत सारा जाएगा। तो नॉर्मली जैसे आटा गूंदते हैं वैसे गूंद लेंगे और अच्छे से इसको बेल लेंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि गोल ही शेप होनी चाहिए, आप जैसी शेप में चाहें वैसी शेप में इसको अच्छे से बेल लीजिए। फिर मैंने यहाँ पे एक बीच में रखा है चीज़। चीज़ रखने के बाद हम लोग इसमें डालेंगे कुछ वेजीज मैंने यहाँ पे डाले हैं, जैसे कि कैप्सिकम और थोड़ा सा इसमें डाला है मैंने प्याज। इसमें ज़्यादा वेजीज नहीं डालेंगे, नहीं तो ये क्या होगा, पराठा हमारा फट जाएगा। तो आप लोग जैसी भी वेजीज अच्छी लगती हैं, जैसी भी पसंद है, वो वो वेजीज इसमें डाल सकते हैं। और वेजीज बहुत ही ज़्यादा छोटी छोटी कटी होनी चाहिए। मैंने फिर डाला है इसमें थोड़ा सा ओरिगेनो और थोड़ी सी चिली फ्लैग और थोड़ा सा ब्लैक पेपर। आप लोग चिली फ्लैग खा अगर बच्चे को दे रहे हैं तो नहीं डाल सकते, लेकिन अगर अपने लिए बना रहे हैं तो आराम से डाल के खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप लोग अपने बच्चों को टिफ़िन में बना के दे सकते हैं। ये रेसिपी जब भी मैं बनाती हूँ ना, मेरा बेटा बहुत खुश होता है स्कूल लेके जाने के लिए। मेरे को हमेशा बोलता है, मम्मा, cheese paratha मुझे बना के दो। लेकिन हमेशा डेली डेली तो cheese paratha हम लोग बना के बच्चों को दे नहीं सकते हैं। इसलिए मैं हफ़्ते में एक बार बना लेती हूँ, जैसे कि बच्चा भी खुश हो जाए और आराम से खा खा पाए। फिर मैंने इसमें थोड़ा ज़्यादा ही आटा डाल दिया, जैसे ये फटे तो उसमें चुपके ना मेरे तवे में और ये बेल, चकला बेलन, आप लोग क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं। आप लोगों के इसको क्या बोलते हैं आप लोगों की जगह में प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मैं भी जानना चाहती हूँ कहाँ पे क्या बोलते हैं। हमारे इसमें इसको चकला बेलन बोलते हैं। तो फिर मैंने इसको हल्के हाथों से और थोड़ा सा इसको बेल लिया। हल्के हाथों से ही बेलना है, नहीं तो ये क्या होगा, चुपक जाएगा। फिर देख, इसको हमें तवे में अच्छे से सेक लेंगे, जैसे हम लोग नॉर्मली पराठा बनाते हैं। ये देखिए कितना सुंदर फूल रहा है। ये नहीं है कि चीज़ लगा तो फूलेगा नहीं, बहुत मस्त बनता है। आप लोग ये बना के ज़रूर खाइए। आप लोग सोचेंगे मैंने इसमें नमक नहीं डाला, नमक डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो चीज़ होता है ना उसमें हमारा थोड़ा बहुत नमक होता ही है। तो ये देखिए मेरे पराठे कितने सुंदर फूल के बन रहे हैं। अब मैंने यहाँ पे लगा लिया है बटर। आप लोग चाहें तो इसमें तेल भी लगा सकते हैं, घी भी लगा सकते हैं। आप लोगों को जैसे जो बच्चे को जो पसंद है वो डाल के लगा सकते हैं। और ये थोड़ा क्रिस्पी क्रिस्पी सा ही बनाना, क्योंकि क्रिस्पी क्रिस्पी बनता है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। जैसे पराठे बनाते हैं वैसे ही बना लिया और इसको थोड़ा सा ठंडा करके आप लोग अपने बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको कट करा है, कट करा है। इसके अंदर देखिए कितना सुंदर चीज़ और, और वेजिस है। आराम से खाइए इसे, अचार के साथ खाइए, दही के साथ खाइए, खाली खाइए, आप लोगों की मर्जी है, आप लोग जैसे चाहें वैसे खा सकते हैं। ऐसी ही रेसिपी के लिए मुझे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.